बहुत कम ऑयल डाला है, ये देख सकते हैं एकदम फाइन हो चुका है। ये देखिए, खाने का थोड़ा सा अंदाज़ चेंज हो जाए तो रेसिपी जो है ना ज़बरदस्त हो जाती है माशाल्लाह से, बहुत ही ज़बरदस्त। ये देखिए माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त। ये देखिए माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह। ये आप देख सकते हैं ज़बरदस्त सी ताज़ी सी फ्रेश भिंडी हमने तोड़ ली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। तो ये आज बहुत ज़बरदस्त सी रेसिपी जो है ना लेके आई हूँ। आगाज़ में तो आपने देख ही लिया होगा कि किस तरह से मैंने आपके साथ शेयर किया है अपना ज़मीनों से लेके तोड़ने तक भिंडी। तो बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है। तो मसाला भिंडी, फ्राई भिंडी, हर तरीके की आपने खाई होगी। आज मैं aloo bhindi fry मसाला आपके साथ शेयर करूंगी और बनाना बहुत इजी है। तो कुछ सीक्रेट मसाले भी साथ में शेयर करूंगी जो कि आपकी भिंडी की रेसिपी को चार चांद लगा देंगे और सभी जो है ना इसको शौक से खाएंगे। मैंने ले ली है आधा किलो भिंडी और अच्छे से इसको धो के वॉश कर लिया है मैंने। और आलू भी मैंने लिए हैं, ये आधा किलो जितना होंगे वज़न में, और 3 टमाटर लिए हैं, ये भी आधा किलो ही है। तो भिंडी ले ली है मैंने। ये देखें, मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ कि कितने हमें जो है ना पीसेस इसके करने हैं। इस तरह से बराबर कर लीजिएगा आप। ये देखें बहुत इजी है। तो हमने पीसेस जो है ना 1 इंच के हिसाब से करना है। ये देखें इस तरह से, ये इतने पीसेस होने चाहिए, इससे छोटा आपने नहीं करना। इस तरीके से हमने कर लेना है। भिंडी अल्हम्दुलिल्लाह कट हो चुकी है। ये देख लें, 1 इंच के हिसाब से मैंने कट कर लिया है। अभी इसको साइड पे कर देंगे। अभी आलू छील लेंगे। तो देखें आलू मैंने छोटे साइज़ के लिए हैं, बहुत बड़े साइज़ के नहीं लिए। ये जो है ना रेसिपी जो मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ, इसके साथ जो है ना छोटे आलू की जो है ना कटिंग जो है ना ज़बरदस्त रहेगी। इस तरह से आपने कर लेना है। फिर अल्हम्दुलिल्लाह आलू जो है छिल चुके हैं, अभी हम ले लेंगे। और देखें इस तरह से हमने कट करना है 2 पार्ट्स में। ये देखें इतना पार्ट्स में हमने कट करना है इनको। ये देखें इस तरह से कर लेना है। तो चिप्स की तरह हम ही कट करेंगे, लेकिन उसे थोड़ा सा हमने मोटा रखना है। ये देखें इस तरह से बना लेना है। तो छोटे आलू होंगे तो फिर जो है बनाने में इजी रहेगा। और छोटे आलू का फ्लेवर आपको पता है कि बहुत अच्छा होता है, तो आपने ज़रूर लेना है छोटा आलू। अल्हम्दुलिल्लाह आलू जो है कट हो चुके हैं। अभी इनको जो है वॉश कर लेंगे। भिंडी हमने पहले ही अच्छे से वॉश कर ली थी। तो सबसे पहले आलू डाल लेंगे।
अल्हम्दुलिल्लाह ये आप देख सकते हैं आलू जो है हमारे फ्राई हो चुके हैं। इस तरह से फ्राई कर लेना है। तो अभी इनको निकाल लेंगे सभी को। अल्हम्दुलिल्लाह ये आप देख सकते हैं इस तरह से आपने आलू को जो है ना फ्राई कर लेना है पहले। ये देखें अभी बारी है मसालों की। ऑयल जो है मैंने इसमें से निकाल लिया है थोड़ा सा, और एक छोटे साइज़ की मैंने ले ली है प्याज। ये लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। तो लहसुन अदरक एकदम फ्रेश से है, आपने पुराना नहीं लेना, नहीं तो फ्लेवर में फ़र्क आ जाएगा। तो थोड़ा दरदरा मैंने इनको जो है ना कूट लिया है। तो बारीक टेबल स्पून ज़ीरा अच्छे से फ्राई कर लेंगे ज़ीरे को भी साथ में। भी ले लिया है, नमक ले लिया है 1 टेबल स्पून, 1 टेबल स्पून मैंने कुटी हुई मिर्च ले लिया है, 1 टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून कुटा हुआ धनिया, पिसा हुआ धनिया। अच्छे से इनको साथ में फ्राई कर लेंगे। देखिए ज़बरदस्त सा कलर आ चुका है। ये आप देख सकते हैं मैंने टमाटर का बीज निकाल लिया है, इस तरह से बारीक चॉप कर लिया है मैंने। ये आपने अलग कर लेना है, डालना नहीं है बीज। अब अच्छे से हमने इनको साथ में आके मैं जो है इसको दम पे रख दूंगी तकरीबन 3 मिनट के लिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये देख सकते हैं मसाला जो है हमारा फ्राई होने पे आ चुका है और टमाटर देखें ज़बरदस्त तरीके से ये गल चुके हैं। ये देखें सब है एकदम अलग आएगा। देखिएगा हमेशा आप भिंडी बनाते हैं तो फ्लेवर आपको अच्छा नहीं मिलेगा, लेकिन इस तरह से आप बनाएंगे तो फ्लेवर एकदम अलग मिलेगा। एकदम फाइन हो चुका है। ये देखिए अभी हमने डाल देना है भिंडी। ये देखिए, और भिंडी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखें ज़बरदस्त, देखें ऐसी भिंडी आपने कभी ट्राई नहीं किया होगा, इंशाल्लाह आप बनाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएगी। आलू जो फ्राई करके रखे थे ये ऐड कर लेंगे, ज़बरदस्त हो जाएगा इस तरह से। ये माशाल्लाह से अभी लुक चेक करें। मेरा सीक्रेट मसाला है ये ऐड करेंगे। तो इसकी रेसिपी मैंने दी हुई है, आप चाहें तो देख लीजिएगा मेरे लिंक में जाके। 3 हरी मिर्च ले ली है, इनको कट कर लिया है मैंने इसी पीसेस की तरह। ये देखें ज़बरदस्त। 5 मिनट के लिए मैं इसको दम पे रखूँगी। अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें दम हो चुका है अच्छे से। ये देखें माशाल्लाह से फ्राई जो है ना अच्छे से हो चुके हैं। ये देखें दम बहुत कम ऑयल डाला है, ये देख सकते हैं। और फ्लेवर देखें कितना ज़बरदस्त फ्लेवर आया है। इस तरह से अगर आप भिंडी बनाएं तो कुछ सीक्रेट मसाले डालें और कमाल देखें।
तो अभी जो है ना डिश आउट कर लेंगे। ये देखें माशाल्लाह से लुक देखें और फ्लेवर देखें कितना ज़बरदस्त फ्लेवर है। ये देखें, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बनाने में बहुत इजी है। और देखें बेसिक से मसाले डाले हैं, वही चीज़ें हैं जो हम घर में डेली के उस पर इस्तेमाल में डाल करते हैं। तो बनाने का थोड़ा सा अंदाज़ चेंज हो जाए तो रेसिपी जो है ना ज़बरदस्त हो जाती है। ये देखें माशाल्लाह से। और भिंडी तो वैसे ही सभी को पसंद आती है और आलू के साथ तो और ही अच्छी लगती है, साथ में ज़बरदस्त मसाला बन जाए तो और ही ज़बरदस्त हो जाती है। ये देख सकते हैं फाइनल लुक कितनी ज़बरदस्त लग रही है, बहुत ही शानदार, बनाने में बहुत ही मज़ेदार है। इंशाल्लाह आप बनाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएगी। और बहुत इजी और आसान सी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है। वैसे ही भिंडी बनाना बहुत आसान सी रेसिपी है। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अपनों का रखिएगा ख्याल, दुआ में रखिएगा याद। अल्लाह हाफिज़।